देश के राजधानी दिल्ली में कोविड-19 के मामले 87,000 के पार पहुँच गया है इस महामारी के खिलाफ हमारे फ्रंट लाइन वरकर्स अपनी जान की परवा के बिना मोर्चा सम्हाले हुए डॉक्टर, मेडिकल स्टाफ, सफाई कर्मचारी के अलावा पुलिस इस बीमारी को हराने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल कर अपना फर्ज निभारी इन पुलिस कर्मियों के हिफाज़त के लिए राश्ट्रिय स्वाभिमान एंजियों ने 25,000 पीपी केट दिल्ली पुलिस को दी ये पीपी केट नए पुलिस मुख्याले में केंद्रिय ग्रिह राजमंत्री जी केशन रेड़ी की मौझूदगी में दिल्ली पुलिस कमिशनर एसन श्रिवास्तव को सौपी गई पुलिस सिरफ लाइन डाडर के नहीं है पुलिस सिरफ बंदोबस्त के लिए काम नहीं करेंगे आज देश में पुलिस सामाजिक सेवों में भी आगे रहेने वाले हैं आगे रहे और हर समय पर जो भी समस्या होते हैं समस्या का सावधान में समाधान में सुबसे पहले रहेन वाले Frontier Forces है, हमारे जिर्श के सेक्रिटीफ से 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 साहता है वी मिलती रही साहता हम इस रूप में ले रहे हैं कि डिली के लोग डिली पुलिस की काम की सराना करते है जिस प्रकार से डिली पुलिस कर्मी ले पिछले बीते दिनों में जो मामारी की दुनों में जो काम किया इसके पती उनका एक अच्छा रुख जो बना है उसके बारे में ये उसकी इंडिकेशन दिली पुलिस की प्रोविजिन और लॉजिस्टिक्स यूनिट के जरिये ये किट फील्ड में काम करने वाले अधिकारी वकर्मचारियों को दी जाएंगी गौर तलब है कि राष्ट्रे स्वाभिमान एंजियो के सयोजग बीजेपी सांसर्थ प्रवेश्वर्मा इस एंजियो की स्थापना उनके पिता और दिली के पूर मुख्यमंत्री साहिप सेंग बर्मा ने की थी 30 जून को उनकी पुनितिती के मौके पर ये पीपी केट पुलिस कर्मियों के लिए दी गए